Hello friends, welcome to your YouTube channel SWG Study with Gurucools. आज जो टॉपिक हम पढ़ेंगे that is the anxiety disorders which comes under the chapter psychological disorders. तो आइए पढ़ते हैं क्या होता है anxiety disorders. एंग्जाइटी ये टर्म आपने कभी ना कभी अपने लाइफ टाइम में सुनी होगी कि एंग्जाइटी हो रही है। आप बहुत फ्रिक्वेंटली ये वर्ड यूज़ भी करते हो कि मेरे को बहुत एंग्जाइटी हो रही है ना, बट वो एंग्जाइटी anxiety disorder से डिफर करती है। क्यों? क्योंकि anxiety disorder को आप कैसे डिफाइन करेंगे, क्या होता है, ये एक वो फीलिंग होती है that is बहुत वेग, वेग मतलब जिसकी डिस्क्रिप्शन नहीं कर पाते। जैसे कि आप पेन है ना, पेन की डिस्क्रिप्शन कर पाते हो कि मेरे को हेडेक हो रहा है, कि मेरे को स्टमक एक हो रहा है, डिस्क्राइब कर पाते हो। वेग मतलब बहुत सब्जेक्टिव होता है जिसके डिस्क्रिप्शन आप नहीं कर पाते हो, और उसमें एक फीलिंग, एक फियर, एक डर की भावना, apprehension में घबराहट, घबराहट, ऐसे सिम्टम्स आते हैं जिसमें कि आपको लगता है कि आपका हार्ट जो है भारी आ जाएगा। Your heart pumps very no at very high rate, आपको बहुत रैपिड heart rate हो जाता है, किसी किसी को स्वेटिंग होती है, कुछ लोग फेंट हो जाते हैं, कुछ लोगों को डिजीनेस फील होती है। तो ये सारी चीज़ें जब होती है that is defined as, और तब उसको हम टर्म करते हैं anxiety disorder. अब यहाँ पे सोचने वाली बात यह है, मैं आपको बता रही थी कि हम सब जो है एंग्जाइटी वर्ड बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ करते हैं, बट वो anxiety disorder की कैटेगरी में नहीं आता। देखो, ओकेजनल एंग्जाइटी फील करना is okay. क्यों? जैसे कि किसी सेमिनार के लिए जा रहे हो जो जिसमें कि आप पब्लिकली स्पीक करने वाले हो, उससे पहले जो थोड़ी एंग्जाइटी होगी that is acceptable, वो डिसऑर्डर की कैटेगरी में नहीं आता। आप इंटरव्यू देने जा रहे हो, that is also, उसमें भी थोड़ी बहुत एंग्जाइटी होगी, बट वो पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंस के लिए एंग्जाइटी है, उसको एंग्जाइटी नहीं कहते हैं ना, वो anxiety disorder की कैटेगरी में नहीं आता है। Anxiety disorders are different. Different क्यों है? क्योंकि ऐसी मेंटल इलनेस है that is constant, constant means लगातार, परसिस्टेंटली चलती रहती है, and it we are overwhelmed with the fear and apprehension. मतलब इतने ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं, इतने उससे उतना असर करता है कि हमारी जो नॉर्मल रूटीन लाइफ है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है। हम जो है प्रॉपरली काम नहीं कर पाते, सो नहीं पाते, खा नहीं पाते, तब उसको हम anxiety disorder कहते हैं। अब पब्लिक स्पीकिंग जैसे मैं बता रही थी, जब आप वो सेमिनार में कुछ बोलने जा रहे हो, आपका टॉपिक है, आप जब वो बोल देते हो उसके बाद वो एंग्जाइटी ख़त्म हो जाती है, वो कांस्टेंट नहीं रहती, तो वो anxiety disorder की कैटेगरी में नहीं आती है। So when anxiety is so much that you start avoiding your work, आप अपना काम करने को भी अवॉइड करते हो, आप अपना स्कूल जाना भी इग्नोर करते हो, सोशल गेट टुगेदर करने में भी आपको दिक्कत होती है, आपके सिम्टम्स और वर्स हो जाते हैं, उसको हम कहते हैं Anxiety disorder. और बहुत सारे एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स जो हैं, जो हम डिस्कस करेंगे, वो ट्रीटेबल भी है। मतलब अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट मिले, टाइम में ट्रीट मिले, तो they can manage their feelings as well, but वो ट्रीटमेंट मिलना चाहिए। ना सिम्टम्स क्या हैं? सिम्टम्स जैसे कि मैंने अभी बताए थे, उसको फिर से हम रिकैप कर लेते हैं कि we have a feeling of nervousness, एक रेस्टलेसनेस, एक tension रहती है बैक ऑफ द माइंड हमेशा, और वो कंसिस्टेंट रहती है, परसिस्टेंटली रहती है। हमें एक इम्पेंडिंग डेंजर, एक इम्पेंडिंग पैनिक डूम की फीलिंग आती है कि कुछ होने वाला है, हम बोलते हैं कुछ गलत होने वाला है। उनको ऐसी फीलिंग हमेशा ही रहती है कि कुछ मेरे साथ गलत होने वाला है, कोई मुझे मारने वाला है, कोई मेरे लिए कॉन्स्पिरेसी कर रहा है, हार्मफुल कुछ होने वाला है, ऐसी उनको फीलिंग हमेशा रहती है। इंक्रीज heart rate, बीपी भी रह सकता है उनको। दे हाइपर वेंटिलेट, हाइपर वेंटिलेट मतलब उनकी ब्रीदिंग बहुत फास्ट हो जाती है, ऐसे हाँफने लग जाते हैं जैसे कि बहुत किलोमीटर्स की रनिंग करके आए हैं। दे स्वेट, स्वेटिंग मतलब भागते वक्त स्वेटिंग आती है, that is different. आपको खड़े खड़े ही स्वेटिंग आ रही है तो दैट इज़ ऑल्सो अनदर, और जिसका कोई रैशनल भी नहीं है, that is that comes into the anxiety disorder. आप कांपते हो, ट्रेम्बलिंग होती है, you feel weak, tired, lethargic, कुछ काम करने का मन नहीं करता, you have problem and difficulty in concentrating and focusing, and एक कंसिस्टेंट worry में रहते हो, एक चिंता में रहते हो। बोलते हैं चिंता चिता के समान है, तो यहाँ पे ये बहुत एप्ट है। आप कंटिन्यूस एक चिंता चिंता में रहते हो कि क्या होने वाला है, आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग में डूब जाते हो, अब क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, लाइक that. और ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स होते हैं, जिसमें कि first one is the G A D, that is generalized anxiety disorder, panic disorder, social anxiety disorder, specific phobias, agoraphobia, separation anxiety, selective mutism, medication induced anxiety disorder. इन सारे डिसऑर्डर्स को हम वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें कि first one is the G A D, that is generalize anxiety disorder. इसमें वही सेम है कि जो सिम्टम्स हैं, जो फीलिंग्स हैं, वो बहुत वेग हैं, इंटेंस है, इनएक्सप्लिकेबल है, इनएक्सप्लेनेबल है। मतलब ऐसा क्यों फील कर रहे हैं वो बहुत सब्जेक्टिव होगा, वो एक्सप्लेन नहीं कर पाएगा patient. And it can be that is not attributed to any particular object और कॉज। मतलब ये नहीं, ये भी नहीं बता पाएगा कि इसकी वजह से ही हो रहा है या इस इवेंट की वजह से हो रहा है। सिम्टम्स वही कंटिन्यूस worry, एक कंटिन्यूस apprehension, घबराहट, हाइपर विजिलेंट। हाइपर विजिलेंट मतलब विजिलेंट हम सब होते हैं, बट हाइपर हो जाना मतलब एक चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सो विजिलेंट हो जाओ कि अच्छा क्या होने वाला है, थोड़ा सा भी कुछ खटपट सी तो एकदम से देखने जाएंगे क्या हुआ, लाइक that. हम जैसे बहुत सारी चीज़ें नज़रअंदाज भी कर देते हैं नॉर्मल रूटीन में, बट वो उस चीज़ को भी बहुत ध्यान से देखेंगे कि अगर किसी ने उसका पेन ले लिया है, फॉर एग्जांपल इन स्कूल, किसने ले लिया मेरा पेन, क्यों ले लिया, ऐसे कैसे हो सकता है, तो वो ओवर रिएक्ट भी करते हैं on such short instances as well. और वो कंटिन्यूस स्कैन करते रहते हैं फॉर द डेंजर, उनको लगता है कोई डेंजर आने, मैंने अभी सिम्टम्स में बताया ना, कुछ impending doom जैसा उनको फील होता है कि कुछ डेंजर आने वाला है, तो वो कंटिन्यूसली स्कैन करते रहते हैं डेंजर्स को। जैसे आ, हमारा एंटी स्कैन एंटीवायरस होता है ना हमारे लैपटॉप्स में, वो स्कैन करता रहता है, सिमिलरली दे वो भी स्कैन करते रहते हैं एनवायरनमेंट में कि क्या impending doom या डेंजर आने वाला है। एंड इन लोगों को बहुत डिफ़िकल्ट होता है टू रिलैक्स, टू ईज, इसलिए उनको स्लीपिंग प्रॉब्लम्स भी होती हैं। They suffer from insomnia and loss of appetite as well, क्योंकि एक कंटिन्यूस माइंड चलता रहता है हाइपर विजिलेंस में, तो इस वजह से वो कभी भी रेस्ट में आ नहीं पाते, क्योंकि रेस्ट के लिए मेंटल पीस होना ज़रूरी है। And therefore they suffer from the sleep deprivation as well. Next is the panic disorder. नाम से ही पता चल रहा होगा कि पैनिक मतलब सडन अटैक आ जाता है एंग्जाइटी का, एंड ये बहुत फ्रिक्वेंट होता है। इसमें पेशेंट को बहुत ज़्यादा intense fear feel, they have anxious thoughts, उनको बार बार ऐसे एंशियस थॉट्स आते हैं जो कि किसी स्पेसिफिक कॉज से ट्रिगर्ड हो सकते हैं, जैसे कि पास्ट में कुछ ऐसा हुआ हो, जैसे लॉस, डेथ ऑफ समवन, और उसका ही फ़ोटो देख ली या फिर कोई एल्बम देख ली या उससे रिलेटेड कोई ऑब्जेक्ट देख लिया, तो एकदम से वो पैनिक अटैक आ जाना, एकदम से एंग्जाइटी आ जाना, जैसे आपने मूवीज़ में बहुत देखा होगा ये सब। तो इसमें भी सिम्टम्स क्या होता है, एकदम सडनली वो हाइपर शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ हो जाती है, एकदम उनको लगता है कि सांस ही नहीं आ रही है। दे कंप्लेन कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा गला कोई दबा रहा है, मेरे बड़े सब्जेक्टिव से वो जो सिम्टम्स हैं वो बताते हैं कि उनको नोजिया फील हो रहा है। दे बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है मैं पागल ही हो जाऊंगा। They feel like fear of going crazy, even death और चेस्ट पेन। वो और भी बहुत सारे सिम्टम्स हैं, वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड होता है। कोई कहता है कि मेरे को ऐसा लग रहा है कि हेड में कोई मेरा मार रहा है, हैमरिंग कर रहा है, बैंग कर रहा है। सो ऐसे सिम्टम्स भी लोग अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से बताते हैं panic disorder. Next is the phobias. Now phobias हम पढ़े, इससे पहले हम समझेंगे कि Phobias और फियर के बीच में डिफरेंस क्या है। Phobias phobias are the fear which do not have any logic और रैशनल बिहाइंड it, जबकि फियर के पीछे रैशनल होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपके मेरे सामने कोई भी टेररिस्ट आएगा, बंदूक लेके खड़ा होगा, मैं और आप डरेंगे, तो दैट इज़ फियर. बट वो फोबिया कब बन जाता है? जब वो इर्रेशनल हो जाता है। इर्रेशनल जैसे कि अगर सामने कोई आपके टेडी बेयर लेके खड़ा हुआ है तब भी आप डर रहे हो, है ना, ए, किसी भी ऑब्जेक्ट या पर्सन या सिचुएशन से, तो उसको बोलते हैं Phobias. और ये Phobias भी कैसे होते हैं, they are basically three types of Phobias जिनको कि फर्दर और कैटेगराइज किया जा सकता है, बट अभी हम थ्री टाइप्स ही पढ़ेंगे। The first one is the specific. Specific means वो इरेशनल फियर जो कि एक स्पेसिफिक टाइप ऑफ एनिमल या, या फिर इन एनक्लोज्ड स्पेसेस से होता है, जैसे कि किसी को लिजर्ड से फियर लगता है, स्नेक से फियर लगता है, that is specific Phobias. किसी को, अ, क्लोज स्पेसेस से लगता है, जिसको क्लस्ट्रोफोबिया कहते हैं। ये और बहुत तरह तरह के क्लो-, अ, Phobias होते हैं। हाइड्रोफोबिया होता है जिसको पानी से डर लगता है, क्लस्ट्रोफोबिया होता है कि, अ, क्लोज स्पेसेस से फोबिया होता है। These are example of specific Phobias. ना सोशल Phobias. सोशल Phobias जैसे कि नाम से पता चला, they it is an irrational fear और feeling of intense fear of embarrassment in the public. ना बहुत लोग कहते हैं मैं, अ, पब्लिक स्टेज पे नहीं जा सकता, मुझे कोई कॉन्फ-, मैं, मैं नहीं बोल सकता, मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, मुझे डर लगता है, एम्बेरसिंग हो जाएगी। पीपल है public fear, you know, expressing themselves, तो उसको बोलते हैं social Phobias. Agoraphobia, it is a fear of entering into the unfamiliar situation. मतलब हम किसी अनफैमिलियर सिचुएशन में पड़ जाएंगे, फंस जाएंगे। They have prob-, they, uh, such kind of people who face this agoraphobia, they have problem with leaving their home and they are unable to carry out their normal activities. उनको लगता है कि बस घर में ही बंद रहे, बाहर जाने, बाहर जाएंगे तो क्या होगा, कैसे हम जाएंगे, कैसे स्कूल जाएंगे, कैसे बस मिलेगी, नहीं मिलेगी, तो सच काइंड ऑफ थिंग्स वो जो है डरते हैं ना अनफैमिलियर सिचुएशन से। So that comes into the agoraphobia. Phobias और there is a list of Phobias, uh, जिसमें कि डिफरेंट डिफरेंट, uh, टाइप्स के हो सकते हैं। Next is a separation anxiety disorder. Now separation anxiety disorder में, uh, it comes with the attachment. When जिससे अटैचमेंट है और उससे सेपरेट हो जाना ना, that is come under this, uh, separation anxiety disorder. और टू द सच एक्सटेंट कि उसकी डेवलपमेंट भी कर्टेल हो जाए, हिंडर हो जाए, स्टॉप हो जाए। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक बच्चा है अपनी मदर, मदर से अटैच्ड है, है ना, तो अगर उसका सेपरेशन हो जाता है ना, समहाउ मदर की डेथ हो जाती है या कुछ हो जाता है, या फिर मदर नहीं है, तो उसकी एंड that अटैचमेंट, वो सेपरेशन से अटैचमेंट जो हो जाता है, दैट इंटेंस फियर जो उससे जनरेट होता है, that is the separation anxiety disorder. And usually ये बच्चों में देखा जाता है। And here children are very reluctant to go to the school alone. वो मदर की परछाई बन जाता है, एक्चुअली दे बिकम शेडो। जहाँ जहाँ पेरेंट्स या मदर, यूजुअली मदर्स के साथ होता है, या मदर फिगर या जो भी केयर गिवर होता है उसके साथ होता है। ये उनकी परछाई बन जाते हैं जहाँ जहाँ जाते हैं वहाँ वहाँ, and they throw they throw the temper tantrum. अब ये है कि यूजुअली स्टार्टिंग में after 1 year of age ये होता है सब बच्चों में, बट धीरे धीरे जब बच्चे स्कूल बड़े होते हैं और ढाई तीन साल के होते हैं और वो स्कूल वगैरह जाने लग जाते हैं, तो बच्चे स्टार्टिंग में तो रो-, थोड़ी देर रोते हैं, बट उस later on they become stable और स्कूल जाना एंजॉय कर लेते हैं। बट ये अगर प्रोलॉन्ग रहता है then it needs to be get treated. Next, what are the causes of the anxiety disorders? Of course, the first one is the genetics. Genetics, you know, genes जो कि हमारे ग्रैंड पेरेंट्स से हमारे पेरेंट्स को मिलते हैं, पेरेंट्स से उनके ऑफस्प्रिंग से उनके चिल्ड्रन में आते हैं। तो they run, anxiety disorder runs into the family. Brain chemistry, अगर कोई ब्रेन में हमारा faulty सर्किट है, we are unable to control our Phobias, हमारे इमोशंस और हमारे फियर्स को कंट्रोल नहीं कर पाते, that result into anxiety disorder. Environmental stress जो कि बहुत इनएविटेबल है आज की लाइफ में, तो कोई भी स्ट्रेस इवेंट हो जाता है, चाइल्ड अब्यूज़ हो जाता है, अर्थक्वेक हो जाता है, या फिर देहरादून में जैसे वो क्लाउड ब्रेक हो गया था वो हो जाता है, death of a loved one वो हो जाता है, या फिर you are being attacked by seeing the violence. तो these all are the environmental stress. Next is the drug withdrawal और misuse. Now there are certain drugs which are used to hide or decrease the anxiety symptoms. For example, there is a drug called Dilantin. It is used into the doses and इसको धीरे-धीरे टेपर ऑफ किया जाता है, लाइक 20 mg की है तो then 10 mg दी जाएगी, then 5 mg। अगर ये सडन विड्रॉल कर लेते हैं तो that also cause the anxiety disorder. Now alcohol use and substance abuse is very much related with the anxiety disorder, which go ha-, hand in hand. Now before you rule out any anxiety disorder, one should clear out all the medication, uh, medical conditions which can cause anxiety. For example, people who suffer from thyroid imbalances, जिन लोगों को थायराइड हार्मोन का इम्बैलेंस होता है तो उनमें anxiety disorder होते हैं। अगर हाइपरथायरॉयडिज्म है तो हाइपर मीन्स सिक्रेशन ज़्यादा हो रहा है, तो उन लोगों में anxiety disorder, हार्ट की पैल्पिटेशन तेज हो जाना, वो ऐसे सिम्टम्स जो हैं कंप्लेन करते हैं। सो a full और thorough routine examination, physical examination, medical examination should be done before you rule out the anxiety disorder. One need to talk to the doctor about the symptoms. So friends, this was about the anxiety disorder. I hope I, I would have done justice, uh, while, uh, making you understand. और ये जो वीडियो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत वर्थफुल रहेगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, वर्थफुल लगती हैं, शेयर करने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ तो शेयर कीजिए, एंड, uh, फीडबैक देने के लिए यू आर मोस्ट वेलकम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।